बहुत लोग कमेंट कर रहे हैं, बहुत लोग ड्यूट बना रहे हैं, काला, कलुआ, इसको कैसी लड़की मिल गई, गोरी लड़की के साथ वीडियो बना रहे हैं, इसलिए बंदा फेमस हो रहे हैं तो काली की आक्टिंग देखना आपको, चुलो 10 तक काउंट करता हूं, रखो मैं असूला की बिखाता हूं एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, हाट, नो, दस हेलो दोस्तो, आज की इस वीडियो में हम जाने के ग्रिजस गोर्ड यानि गोल्डन इन्यूक बोई के बारे में, जिन्होंने टिक टोक पर काफी दमाल मचाया हुआ था दोस्तो, आपने गोल्डन इन्यूक बोई की सकस्स को देखा है, लेकिन उससे पहले की जिन्दकी उन्होंने कितने दुक और तकलीफों के साथ गुजारी, ये कोई नहीं जानता सफलता मिलने से पहले लोगों ने ने बहुत ताने मारे, तब तो कुछ लोग उन्हें ने ठला वे कामचोर भी कहते थे और ग्रीजिस गोर्डन ने अपनी रंग की वज़े से भी काफीर जैक्सन जेले है, दोस्तो लोगों ने उन्हें बहुत क्रिटिसाइब्स किया है अलगें? क्या यारे, मैंने और जब मेशेच मेरा आप दो गणेदे के बास सीन करते हूं मैंने तूरंट सीन किया था और रीपलाई? आज रॉपलाईहां नहीं भोल रही हुआ है बर मैंने सीन तूरंट किया था स्क्रिन्ठॉट हैं मेरे बास? ये क्या लड़कियों की तरह स्क्रीन शॉट्स लेते हो क्योंकि आज कल बहुता स्क्रीन शॉट्स पर कर सकते हैं जोटी कसम तो माक्की भी खाते हैं लोग हरकते तुमारी इश्क वाली हैं और नाम दोसी का देते हैं कुछ ना गर सकते हैं हम लड़कों की हरकते यह इसी होती है ग्रिजेस कोड का जनम 4 जून 1993 को गोरा कुरूतर परदेश में एक लोवर मिडिल क्लास फैमिली में हुआ परिवार में ग्रिजेस के अलावन के पापा मम्मी और उनका बड़ा भाई है जिनका ग्रिजेस की सकस के पीजे बहुत बड़ा हाथ है जो हम आगे वीडियो में बताएंगे और उनके पापा एक गरीब किसान है जो अपने घर का गुजारा ही बड़ी मुश्किल से कर पाते है ग्रिजेस को अपनी एक्टिंग करना इतना पसंद था कि वो नाइन्थ के बाद अपनी पड़ाई छोड़ना चाते थे लेकिन उनके भाई ने उनसे का कि तू कम से कम टैन्थ तो कर ही ले अपने भाई की बात मानकर उन्हें ने टैन्थ क्लास कम्प्लीट कर ली उसके बाद ये एक्टिंग क्लास लेने लगे ग्रिजेस को एक्टिंग का इतना जुनून था कि वो घर से गेहों की बोरी बेच कर अपनी मम्मी को बिना बताए घर से मुंबई के लिए रवाना हो गए मुंबई जाकर उन्होंने अपने रहने की विवस्ता की लेकिन मुंबई का खर्चा इतना था जो ग्रिजेस गोड अपने अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे फिर उन्होंने एक इस्टेचू बनने की सोचा और पैसे कमाने की भी सोचा फिर उन्होंने अगले दिन अपने आपको पूरा गोल्डन करकर सड़क पर जाकर एक इस्टेचू बनकर खड़े हो गए अपने सामने एक पैसो का बोक्स रख दिया जिसमें उन्हें देखकर लोग पैसे डालने लगे लोगों ने उन्हें वहाँ बहुत प्यार दिया कुछ दिन तक लोग उनके साथ अपने फोटो किचा दे और उनके साथ वीडियो बनाते थे और उनकी वीडियो बना कर जब लोगों ने टिक टोक पर डालने शुरू कर दी तो उन्हें लोगों ने वहाँ भी बहुत ज़्यादा प्यार दिया और देखते ही देखते उनकी वीडियो बहुत ज़्यादा वाइरल हो गई और इसी वज़े से उन्हें दाख़पिल सरमा सो में बुलाया गया वहाँ जाकर उन्हें बहुत पर सिद्धी आसिल हुई और वहाँ जाकर उनकी बहुत ज्यादा पैचान भी बनी वही से उन्हें इंडिस्ट्री के लोगों की भी जान पैचान हो गई और उन्होंने काम भी मिलना शुरू हो गया उसके बाद कभी गोल्टन यूनिक बोई ने अपनी जिन्दकी में पीछे मुड़कर नहीं देखा अब तो गोल्टन यूनिक बोई यूटूब पर भी खूब दमाल मचा रहे है दोस्तो ऐसे बन गया है एक गरीब किसान का बेटा इतना बड़ा सूपर स्टार दोस्तो बात करें गोल्टन यूनिक बोई की कमाई के बारे में तो उनके पोसे सोर्स है कमाई के जैसे यूटूब स्पोनसर्शिप, एफलेट मार्केटिंग, ब्रैंड प्रमोशन दोस्तो बात करें उनकी परमन सैल्ली के बारे में तो वो लग बोग 2-3 लाग रुबे प्रोक्स है और दोस्तो बात करें उनके पूरे साल की कमाई के बारे में तो लग 31-40 लाग प्रोक्स है जो कि उनके लिए बहुत है दोस्तों एक गरीब किसान के लिए एतनी कमाई बहुत होती है दोस्तों अगर आपको गोल्डन इनिक बोई की जिन्दकी से थोड़ा सा भी मोटिवेशन मिला है तो मारी वीडियो को लाइक एंड शेर तो करना ही अगर आपको गोल्डन इनिक जिन्दकी से थोड़ा सा भी मोटिवेशन मिला है या आप उनके बहुत ज़्यादा फैन हो तो मारे चैनल को सब्सक्राइब किये बिना मत जाना दोस्तों क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसी इंट्रिस्टिंग वीडियो मिलती रहती है मिलते हैं दोस्तों ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई जय हिन्द वन्दे मातरम